हेलो फ्रेंड्स, zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि घर पर डेयरी जैसा मलाईदार और गाढ़ा dahi kaise jamaye. अक्सर जब हम dahi जमाते हैं तो हमारी dahi जो होती है वो कुछ ज़्यादा ही खट्टी हो जाती है या फिर पानी पानी हो जाती है या तो जमती ही नहीं है। हमारी बताई हुई ट्रिक्स और टिप्स को फॉलो करते हुए जब आप dahi जमाएंगे तो आपका dahi भी ऐसा ही मलाईदार और गाढ़ा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि जिस बर्तन में हम दूध गर्म करेंगे उस बर्तन में हम ऐड कर देंगे 2 से 3 टेबलस्पून जितना पानी और पानी को पूरे बर्तन में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि हम इसमें जो दूध ऐड करेंगे वो जो दूध है उबलते वक्त वो इसके तले पर लगेगा नहीं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 लीटर फुल क्रीम दूध। अक्सर क्या होता है कि गाढ़ा dahi जमाने के लिए कॉर्नफ्लोर या फिर मिल्क पाउडर ऐड किया जाता है, लेकिन हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर और मिल्क पाउडर ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ फुल क्रीम दूध ऐड करना है हमने। अब गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। ये देखिए, इसमें एक उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, इसे चला लेंगे एक बार और डोंगे की मदद से इस तरह हमने इसमें झाग बना लेने हैं। देखिए यहाँ पर हम इस तरह से जब इसमें झाग बनाएंगे तो हमने जो फुल क्रीम दूध इस्तेमाल किया है उसकी जो क्रीम है वो ऊपर आने लगेगी। तो इस तरह से हम दूध में झाग बना लेंगे और लो फ्लेम पर इसे 2 मिनट के लिए और गर्म करेंगे। ये देखिए, हमने इसे लो फ्लेम पर 2 मिनट के लिए और गर्म कर लिया है। फिर से इसे चला लेंगे और इसमें झाग बनाएंगे। अब हमने इस दूध को रूम टेम्परेचर पर ठंडा करना है। हम इसे पूरी तरह ठंडा नहीं करेंगे, गुनगुना ठंडा करना है हमें इसे। तो हमने इसे रूम टेम्परेचर पर कुछ देर तक ठंडा कर लिया। देखिए हमारा जो दूध है वो गर्म है, पूरी तरह हमने इसे ठंडा नहीं किया है। अब हम इसमें उंगली डालकर चेक करेंगे कि ये dahi जमाने के लिए परफेक्ट है कि नहीं। उंगली को हम इसमें 7 सेकंड तक डीप करके रखेंगे। हमारी उंगली 7 सेकंड तक इसमें डीप करने तक इसके टेम्परेचर को सहन कर सकती है। इसका मतलब है कि हमारा जो दूध है वो dahi जमाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है।
अब dahi जमाने के लिए हमने एक मिट्टी का बर्तन ले लिया है। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे मिट्टी के बर्तन में ही जमाएं, आप किसी भी स्टील के बर्तन में dahi जमा सकते हैं। सिर्फ हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम उंगली को दूध में डीप करके रखेंगे तो वो उसके टेम्परेचर को 7 सेकंड तक सहन कर सके। हमारा दूध इतना गर्म भी ना हो कि उंगली उसमें डीप करें और वो उसका टेम्परेचर सहन ना कर पाए, और ना ही दूध इतना ज़्यादा ठंडा हो कि उंगली उसमें डीप करने के बाद कुछ फील ही ना हो। अब दूध को हम इस बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून dahi और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हम यहाँ पर रूम टेम्परेचर का dahi इस्तेमाल करेंगे। फ्रीज़ का ठंडा dahi हमें इसमें ऐड नहीं करना है और इसे ढक देंगे। इस dahi को जमने के लिए अब हम रूम टेम्परेचर पर 6 से 8 घंटे के लिए रख देंगे। ये देखिए, हमने dahi को जमने के लिए रूम टेम्परेचर पर 8 घंटे के लिए रख दिया था। उसके बाद हमने इसे 2 घंटे के लिए फ्रीज़ में रखा। 6 से 8 घंटे रूम टेम्परेचर पर रखने के बाद हम इसे 2 घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे तो हमारा जो dahi है वो ज़्यादा खट्टा नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारा जो dahi है वो बिल्कुल तैयार है। देखिए कितना गाढ़ा dahi जमा है कि हांडी को इस तरह से उलट देने के बाद भी हमारा dahi इसमें से निकल नहीं रहा। अब मैं चम्मच की मदद से इसे निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए कितना क्रीमी और गाढ़ा dahi जमकर तैयार हुआ है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।